हेलो, in this tutorial हम जो discuss करेंगे वो फिबोनाची retracement और extension के बारे में बताएंगे इसको कैसे stock market के उपर apply किया जाता है पहला हम introduction देंगे फिबोनाची है क्या है retracement और extension फिर apply कैसी किया जाता है फिर जो examples है stocks के उपर गैसे apply किया गया है उसकी जिंगे फिर मैंने अपने count से trade किया है Nifty के उपर, Index के उपर जो की national stock exchange का index है Nifty उसके उपर मैंने trade किया है वो trade किया है मैंने option के उपर, call option के उपर तो option की trading आगे मैं वीडियो में बताऊंगा फिलहाल निफ्टी के जो इंडेक्स के उपर trade किया है call option उसके फिबुनाची की retracement tool के हिसाब से trade किया है वो introduction दूँगा आपको पहला है introduction to Fibonacci series के बारे में यह series है 0,1,1,2,3,5,8,13 यह Fibonacci series है Fibonacci retracement और extension में यूज़ की जाती है यह देखिए जो next number होता है पिछले दो number को add करके बनता है 1 plus 2 को add करके 3 आ जाता है और इसका आगे का number कैसे बनता है previous दो को add करके फिर next number जन्रेट होता है इसी तरह 13 जो generate हुआ है 5 plus 8 को add करके हुआ है और 21 कैसे generate हुआ है वो है 8 और 13 को add करके generate हुआ है अब जो ratios calculate की जाती है वो ऐसे calculate की जाती है जैसे 13 और 21 को अगर divide करेंगे 0.61 आजएगी 34 को 21 से divide करेंगे sorry 21 को divide करेंगे 34 से तो 0.61 फिर सीज़ी आएगे जे जो 7 वाला जो number हम divide कर रहे हैं उसके तो 0.61 निकलेगा अगर एक number छोड़ के divide किया जाएगा जैसे 13 और 34 को लिया जाएगा 21 छोड़ दिया जाएगा उसके बीच में 2.38 का जो ratio निकलेगा और अगर दो number बीच में छोड़ दिये जाएगे जैसे 13 और 55 को use किया जाएगा दो number बीच के छोड़ दिये हैं यह हमने तो 0.23 का ratio निकलेगा तो इसमें जो use किया जाते हैं जो इसी ratio से percentage यूज किया जाता है 23.61, 38.2, 50% और 6.1 जो 50% है वो Fibonacci सीरीज से नहीं आता लोग वैसे यूज करते हैं stock market में बट वो Fibonacci ratio नहीं है 50% तो यह use किसलिए किया जाते हैं ratio वो है bounce और correction के लिए कई बार sport और resistance के लिए भी use किया जाते हैं और extension के लिए same ratio यूज किया जाती है 618 की और 1 की means 100% extension होती है वो मैं आगे के बताऊंगा slide हो में इसी तरह 0.38 को add किया जाता है 1 में 1.3 इसी तरह 1 में add करके 1.681 की ratio निकाली जाती है तो यह इस तरह का retracement दिखती है अगर stock यहां से यहां तक जाता है अप trend है तो retracement यहां तक होगी यहां तक retracement होगी इसको बोलते हैं 38% retracement होगी है फिर यह उपर चला जाएगा इसी तरह अगर uptrend में है तो 50% तक ही bounce कर सकता है और फिर उपर चला जाता है इसी तरह 61% नीचे आजाता है कई बार और फिर उपर चला जाता है इसी तरह downtrend में जब down आते हैं stocks तो 38% जम्प करते हैं फिर चले जाते नीचे और कई बार 50% पर भी जम्प करते हैं फिर नीचे चले जाते हैं और फिर कई बार 68-1% पर जंप करते हैं फिर उसके बाद नीचे चले जाते हैं तो इस तरह के पैटरन हम को स्टॉक मार्केट में देखने को मिलते हैं हम ड्रा कैसे करते हैं रीट्रेस्मेंट माल लहद ये 23 पर लिद्वोग है तो यहां से पॉइंट क्लिक करेंगे और यहां क्लिक करेंगे हम चूस करेंगे अपने टेक्निकल अनलेसिस टूल में फैंबोनाची रीट्रेस्मेंट टूल तो यहां क्लिक करेंगे उस पर UP on the top and the point पर क्लिक करेंगे तो यह आटमेटिक लाइन आ जाती है तो यह 38% की 50% की 61% 0.8 की लाइन आ जाती है और प्राइस कल्कुलेट करके आ जाता है तो यहां से कल्क किया और यहां से कल्क किया सर्फ दो क्लिक की नीड होती है इसमें तो यह कल्कुलेट कैसे होता है ratio दोस्तों ही यूज होती है 0.382.50.618 यहां से आप difference देखिए 7 point का है तो जो 30 minus 7 into 0.38.5.618 तो यह बताएगा जो नीचे आने की chances है 38% वो है 27 पे price आया जाएगा अगर 50% नीचे आता है तो 26.5 का आता है और 25.6 का आता है अगर 61% नीचे आ जाता है यहां तक इसी तरह डाउंट्रेंड में यहां क्लिक करेंगे फिर यहां क्लिक करेंगे फिर अपने आप bounce होने की probability बताएगा आप online भी calculate कर सकते हो आप इसक कि अगर online calculator भी आते हैं अपने चार्ट में या के technical analysis में भी count कर सकते हैं कितना jump करेगा उपर को अगर downward trend है अगर upward trend है कितना नीचे को jump करेगा यह बताते हैं तो दो click की जुरूरत है यहां से और यहां से तो deep correction कितना लेगा यहां तक 38% कितना price आय सकता है 50% कौन सा price हो सकता है और 61% कौन सा price हो सकता है कहां आपको entry करनी है अगर upward trend है अगर downward trend है कहां आपको selling करनी है यहां selling करनी है 61% पर यहां यहां से यहां तक चंप ले लिया अगर upward trend है तो यहां नीचे correction ले ली है उसने नीचे को bounce किया है तो आगे कितना उपर तक जाएगा 100% से ज्यादा उपर तक कितना जाएगा तो यही calculate करने का तरीका होता है पर यहां 28 में add किया जाता है तो यहां add करके 7 का जो level है difference है 28 में उसकी ratio से multiply करके add करके हम predict कर सकते हैं 138% उपर तक कब जाएगा 37 price होगा तो यह हमारा resistance level भी हो सकता है यहां exit भी कर सकते हैं long position को इसके बाद नीचे आनके chances भी हो सकते हैं इसी तरह downtrend में अगर उपर से गिर रहा है market नीचे आ रहा है तो फिर दोबारा उपर कितना bounce किया है फिर नीचे कितना chances है आने के तो यह अग्जांपल है हमने इस पर आर पावर के उपर हमने retracement लगाया हुआ है यहां से हमने दिखा है गिर रहा है एक दम से गिर रहा है यहां तक कदवारा bounce किया है 38% 50% पे और थोड़ा सा close रहा गया 61% से यहां से जहां downward trend था और bounce कितना किया है वो ratio हमने calculate किया हमने NSE team का जो freeware software यूज किया है plugin यूज किया है historical data लेकर यहां से लेकर यहां क्लिक किया और फिर यहां किया annotation में जाके आप देख सकते हो इसमें आ जाता है extension और retracement tool तो retracement tool से यहां से click करके यहां किया तो देखते हैं bounce करने की probability है अगर नीचे जा रहा है तो दोस्तों यहां पे 50% पे selling कुछ करिए फिर 31 61 पे selling कर सकते हैं क्योंकि trend थोड़ा downward है यह सिर्फ bounce है waves की तरह stock market भी है कर सक हैं इसी तरह आप देख सकते हैं ARCOM का ARCOM का जो है R поверх का जो है recent हमने calculate किये है 2015 के यहां से price गया है downward तो ये extension हमने calculate कि है कितना नीचे जा सकता है, sport कितना है तो यहाँ से calculate किया, यहाँ click किया हमने, और यहाँ click किया है लिचे कीतर और फिर bounce level पे click किया है हमने यहाँ click किया हुमने bounce level तो यह extension दिखा रहा रहा है आपको 61% 100% extension दिखा रहा है 138% extension below यहाँ तक possibility इसकी downward जाने की यह हमने extension use की है कितना आगे down जा सकता है यहां से click किया यहां तक फिर bounce पे click किया है हमने तो bounce से आगे पता चला है हमने यहां तक जा सकता है यह आप देखिए यहां sport हो चुकी है थोड़ी बहुत यहां click उपर को जा रहा है फिर उपर को जा रहा है पिर पलट रहा है उपर से तो इसी तरना support और resistance भी पता कर सकते हैं तो आपको 3 click की जूरी रता extension के लिए यहाँ से click कीजिए फिर यहाँ click किये फिर यहाँ correction level भी click कीजिए तो यह आपको level बता देगा extension में यहाँ से click कीजिए उपर की point से नीचे कितना आया है उस पर क्लिक कीजिए फिर bounce कितना हुआ है उस पर क्लिक कीजिए तो extension पता चल जाएगी कितनी extension हुई है यह nifty trade है हमारा आप देख सकते हैं यह 4 माई की trade का chart है हमने देखा pivot point की helply है upward trend था तो आने वाले videos में आपको pivot point से कैसे trade करना है वो बताऊंगा फिलहाल इस retracement tool के साथ हमने combine किया है pivot points की knowledge को भी और trend की knowledge को combine किया है retracement के साथ तो trend बहुत bullish था उस दिन तो हमने यहां से click किया यहां तक तो हमारा retrace correction जो हुई है यहां तक 61.8% तक हुई है तो हम देख सकते हैं यह correction यहां तक हुई है market bullish था उस दिन बहुत ज़्यादा तो उपर जाने की probability थी तो हमारा यह entry point था यह यहां था तो यहां हमने entry ली है जब यहां correction होके आया है और यहां से नीचे को आया है एक retracement हुई है यहां से click किया यहां से click किया retracement tool से और उसने दिखाया 61% नीचे आ चुका है अब यहां से हमने entry ले ली है यहां पे अब extension यूज़ करेंगे भी कहां तक उपर जा सकता है तो हमने extension यूज़ की है यहां से click किया वही retracement आले टूल से extension आले टूल से retracement आले value यूज़ की यहां click किया फिर यहां click किया और फिर हमने bounce correction लेवल पे click किया हमने तो तीन click किया हमने extension apply करने के लिए और फिर इसने extension दिखाई है यह देखिए यहां तक 38 1.2% extension दिखा रहा है यह resistance level profit exit करने की condition में आप कर सकते हो तो यहां entry ले जीजिए और यहां से extension से आप बाहर आ सकते हो हमने pivot point का भी help ली है R3, R2, R1 की कहां कहां तक हो सकती है तो वो आगे आने वाली वीडियो में बताऊंगा फिलहाल उस knowledge को यूज करके हमने extension और retracement tool भी apply किये हैं जिससे success rate बढ़ गया है तो यह था हमने call trade की है हमने buy की थी 28 माई इसको 86 की call buy की थी 40 रुपे पे और हमने 10 वज के 17 मिनिट पे entry की है और 2 वजे entry exit कर दी है आप 5-10 परसेंट का profit ले सकते हो 20 परसेंट का ले सकते हो according to your requirement तो यह trade था live example आपको दिखाई है मैंने कैसे pivot point की help से और trend की help से trend की किस तरफ है bullish है bearish है तो उसको हमने pivot point और trend को combine करके और retracement tool से हमने entry point यहां लिया है और exit point हमने यहां लिया है तो आप यहां भी exit कर सकते हो according to you आप यहां भी exit कर सकते हो तो आप यहां exit कर सकते हो इसलिए यह resistance शो कर रहे है pivot point और trend के according हमने apply किया है फ्रेबुनाची extension और टूल्स को retracement को टूल को यह trade किया है successful trade रही है हमारी उस दिन तो प्लीज आप लाइक कीजिए subscribe कीजिए आने वाली और टूल्स के वाले में आप बताऊंगा मैं आपको thank you for watching आप online भी calculate कर सकते हो इसको और आने वाली वीडियो में बताऊंगा आपको thank you for watching